नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन, आपसे आगरो और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोज डाले जाते हैं, उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्री जानकारी आपसे चूटता जाए, धन्यवाद नमस्कार, मैं हूँ वैभवनाच शर्म और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन, दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे 19 सितंबर के पंचांग राशिफल और महा उपाय के बारे में, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की, विक्रम समवत 2070 मास च मेश राशी की, मेश राशी वाले जातक लोगों के लिए आज कोई आपका साथी व्यक्ति ऐसा होगा जो आपके साथ होगा और आपको धोखा देने के फिराक में होगा, तो ऐसे लोगों से आपको बहुत ही सतर्क रहना चाहिए, ओम श्रीदाए नमह मंतर का 108 बार जाप कर के अपना बहुमूली समय आप नश्ट न करें, मितुन राशी, मितुन राशी वाले जातक लोगों के लिए आज व्यापार संबंदी कोई भी महत्वपूर्ण निर्णे करने से आपको बचना होगा, ओम श्रीक अंठाई नमह मंतर का 108 बार जाप करें और परिवार की बात क्या सुझाव को आपन देखा बिलकुल न करें, करकराशी, करकराशी वाले जातक लोगों के लिए आपके कारेशित्र में काफी समस्या वाद विवाद की स्तिती चल रही जिसकी वज़े से आप बहुत जादा आज परेशान हो सकते हैं, ओम शुर्प करनाई नमह मंतर का 108 बार जाप करें और मेहनत और परिश्रम से आप पीछे ना हटें, सिंग राशी, सिंग राशी वाले जातक लोगों के लिए कामकाज के सुखत परणाम आज आपके सामने आ सकते हैं, स्वेम का सोच विचार आपके लिए सार्थक होगा, ओम शुधाय नमह मंतर का 108 बार करें, मानसिक ठकान और अदासीनता को आप अपने उपर हावी ना होने दें, तुला राशी, तुला राशी वाले जातक लोगों के लिए अपने परिवार से जुड़ा हुआ कोई बेहद महत्वपूर निर्णाय आज आपको करना पड़ सकता है, ओम शाश्वताय नमह मंतर का 108 बार जाप करें और कुरूद करने से आपको बचना होगा, धनुराशी, धनुराशी वाले जातक लोगों के लिए आप अपने कारे की जो अधूरा छोड़ने की आदत है, उस आदत को ध्यान दे करके बदली अन्यता आप आने वाले समय में बहुत गंभीर समस्या में फ चाहिए, उम वीत भयाई नमहमंतर का 108 बार जाप करें और जूट बोलने से आपको बचना होगा, कुम्बराशी, कुम्बराशी वाले जातक लोगों के लिए प्रयास करने से रुका हुआ धन आज प्राप्त हो सकता है, भागे का साथ आपके साथ बन रहा है, उम 108 बार जाप करें, बड़े वादे, बड़े कमिट्मेंट करने से आपको बचना होगा, तो दोस्तों ये तो बात रही है, आज के 12 राशी की हम लोगों ने जाना, ग्रहनक्षतर की इस्तितियां क्या कहती है, और दिन को शुब बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए, और वास्तु शास्त्र में जमीन की बनावट घर की दिशा और घर में रखी हुई चीजों का अध्यन किया जाता है, उसका आकलन किया जाता है कि उसकी किस प्रकार की उर्जा आपको कैसे प्रभावित करेगी, वास्तु शास्त के नुसार घर की जमीन, घर की दिशा, और घर में रखी हुई चीजे व्等一下 के जीवन पर बहुत हत्तक प्रभाव डालती है इसलिए घर में ऐसी कोई भी चीज आपको रखने से बचना चाहिए जिसका प्रभाव नकरात्मक हो सिर्फ ऐसी ही चीज रखें जिसका प्रभाव आपके जीवन पर और परिजनों के जीवन पर सकरात्मक पढ़ता हूँ यानि पॉजिटिव इंपक्ट देने वाली चीज़ें रखें निगेटिव इंपक्ट देने वाली चीज़ों को घर में रखने से बचना चाहिए वास्तु विज्ञान में कहा गया है कि युद्ध से संबंदि चीज़ें जैसे तलवार बंदू कादी नहीं रखना चाहिए इससे क्रोध और आपस में द्वेश बढ़ता है बहुत सारे लोग घर में महाभारत की तस्वीरे लगाते हैं वास्तु विज्ञान के नुसार यह भी घर की सुख शानती में बाधक होता है महाभारत एक पारिवारिक युद्ध था जो परिवार में संगर्श की भावना को बढ़ाता है इसलिए महाभारत की तस्वीर को घर में नहीं रखना चाहिए भगवान भुले नात की जो नटराज की मूर्टी है जो मुद्रा है यानि भगवान शिव की नटराज की मूर्टी भी लोगों को काफी आकरशित करती है लोग बहुत पसंद करते हैं ड्राइंग रूम में इसे लोग बड़े शौक से रखते हैं तोर पर कला से जुड़े हुए लोग इसे श्रद्धा पूर्वक घर में रखते हैं जबकि वास्तु शास के नुसार शिव की नटराज मूर्ती विनाश का प्रतीक है क्योंकि जब शिव क्रोधित होते हैं तो नृत्य करते हैं शिव के तांडव नित से प्रले मत जाता है इस के इस्थिती और गती का वर्णन प्राप्त होता है इस पुरान का पाठ किसी भी मृत्यू के पश्शात आत्मा की शांती के लिए किया जाता है अता इस कारण से इसे घर में नहीं रखा जाना चाहिए टाइटानिक के पॉपुलर होने के बाद बहुत से लोग टाइटानिक जहाज की तस्वीर घर में लगाने लगे बड़े बड़े पोट्रेट उसके लगाने लगे वास्तु शास के नुसार डूपती हुई नाव की तस्वीर घर में नहीं रखनी चाहिए इससे नकरात्मक प्रभाव उत्पन होता है इससे घर के सदस्यों के बीच आपसी तालमेल में भी काफियत तक कमी आती है इसी प्रकार से ताजमहल की तस्वीर और शोपीस घर को सजाने के लिए बहुत सारे लोग पसंद करते हैं जबकि हिंदू मानिता के नुसार इसको घर में रखने को वर्जित बताये गया है हिंदू मानिता के नुसार इसको घर में नहीं रखना चाहिए उसका कारण ये है क की ताजमहल जो है एक मगबरा है एक समाधी है जो मृत्यू की मौत की निशानी हो और नकरात्मकता का प्रतीख है इसे प्रेम का प्रतीख मान करके भी आपको घर में नहीं रखना चाहिए इससे पती-पत्नी के बीच प्रेम बढ़ने के बजाए दूरी बढ़ने का ख्याल ब देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इससे सब्सक्राइब करिए इसी शुब कामना के साथ कि आपका दिन शुब हो मुझे आगया दीजे और देखते रहिए मेरे यूट्यूब सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं जिससे मेरे चैनल पर हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमतकारी उपायों के वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद हमें फोन के माध्यम से email और WhatsApp के माध्यम से appointment गुक कर सकते हैं हमारा नंबर है 999-07-24131 आपको दो नंबर दे रहा हूं इन दोनों नंबर पे WhatsApp अवैलेबल है आप WhatsApp करें 9818-300-146 यह हमारे ओफिस का दूसरा नंबर है अगर आप हमें email करना चाहते हैं तो आप हमें email कर सकते हैं हमारी email ID नोट कर लीजे इस पर आप हमें email भी कर सकते हैं मित्रों आजकल phone calls बहुत जादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग call करते हैं phone receive नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं ऐसे में email और WhatsApp करना सबसे बहतर तरीका है धन्यवाद